इस ते आज का हमारा topic है कि किस तरह आपने जो है clients की तرفаться investors की तरफ exactly वह अपनी attention अपने अपर attention ले करा आने किस तरह आप जो है वह clients और investors को जो है अपनी तरफ attract कर सकते हैं ठीक है सबसे पहले आपने जो है Facebook अप आपने सबके पास Facebook वह ठीक है । आपने you और उसके बाद आपने जो हैं सबसे पहले जो हैं अपने जितने भी Amazon के ग्रुप से आपने वो सारे जो हैं उनको क्या करना है आपने आपने उनको जो है वह उन गुरुप को जोईन कर लेना है ठीक है यहां पर आप सिंपली लिखे Amazon और आपके पास यहां पे जो हैं वह मुल्टिपल गुरुप साजेंगे ठीक है यहां से आप जो है हमारा ग्रूप उससे मैं आपको एक्जांपल दूँगी यहां पे हम सबसे पहले अपना ग्रूप ओपन कर लेते हैं ठीक है एंड फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूं कि हम लोगों ने जो है वो किस तरह जो है वो इन्वेस्टर्स और क्लाइंस वगेरा की लेनी है ठीक है तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने स्टार्ट करना है पोस्ट करने से ठीक है आपने जो है वो वीक की आपने कोशिश करनी है कि आप 3-4 पोस्ट लाजमी करें ठीक है रेक्रमेंडेड है आपका कि आप दिन में एक पोस्ट लाजमी करें कोई भी ट क्रदीजी टो उसके उसके से क्या करना चाहिए यह सारी देखने के बाद आपने जो है क्या करना है आपने पोस खिक भी थीक है जब आप पोश्ट को शीर करेंगे झा तो यह क्या होगा कि इस से जो है आपका बहुत एक अच्छा impression परता है यहाँ पर हम अपना यहाँ पर नेम mention कर दें ठीक है अब मैं इसको यहाँ पर जो है वह क्या करूँगी पोस्ट कर दो ठीक है अब आपकी posting होती रहे कि लोग क्या करेंगे आपके साथ करेंगे एक let's say investor is group में ठीक है वो क्या कह रहा है कि चले हम कोई भी नाम ले ले लिए जैसे अली है कोई नाम ठीक है हम अली की पोस्ट जो है वो मंडे को आई है ठीक है investor दुबारा Tuesday को जो है वो online आया है वो फेस्बुक पे इस पॉस्ट करते हैं तो इसका मतलब जब आप पोस्ट करते हैं तो आप अपनी विजिबिलिटी शो करवा रहे होते हैं क्लाइंट को या इन्वेस्टर को और उसको समझ आ रही होती है कि ठीक है इस परसन के पास नॉलेज है एक तो आपने यह करना है दूसरा उसके बाद आप क्या कर सकते हैं अब आपसे अगर कोई आकर जो है यहां पर कोई क्वेशन करता है कि जो है इस question का answer बता दें ठीक है तो क्या करना है आपने कि आपने उस question की जो है query जो भी होगी आपने उसको solve करना है ठीक है यहाँ पे जिसने आप यह देखें यहाँ पे हमारे पास है कि question आया हुए कि client ने गलती से listing बनाते है वो किसी और brand का name यूज कर लिया अपनी PL के listing के दुरा गया अब जिसका brand था उसने Amazon पे जो है वो मतलब claim कर दिया कि यह तो मेरा brand है और इस brand ने जो है मेरा brand यूज किया है तो Amazon ने क्या कि जिस जिस client ने अपनी listing में किसी और का brand यूज किया हो था उसकी listing को suppress कर दिया ठीक है अब इसका simple सा answer है कि आपने Amazon के customer support पे जाना है उनसे live chat करनी है और उनको कहना है कि mistakenly मैंने अपना brand जो है वो different mention कर दिया और साथ में इसके इलावा आपने जो है अपने product पे अपने brand की pictures जो है ठीक है logo design हुआ हो तो वह भी आप Amazon customer support को जब भेजेंगे तो इस issue को easily resolve कर देंगे और आपकी लिस्टिंग सप्रेस हुवी थी वह वापिस जो है वो live हो जएगी ठीक है तो इसका simple सा आपने जो है वो answer दे देना है इस तहां क्या होगा कि आपकी engagement level जो है और बढ़ता है और आप easily जो है वो clients और investors के जो है वो नजर में आते हैं ठीक है not only in this group बट जितने भी Amazon related groups है वो foreigners के भी group है वो different groups है ठीक है worldwide Amazon जो है वो famous है और हर किसी ने groups बनाए हुए है आप वहां जाके post करें comments पे reply दें query solve करें आप यकीन जाने कोई ना कोई आपको अप्रोच जरूर करेग आपका message जो है आपका inbox जो है वो messages से flooded हो जाएगा इस कदर कि आप सोच भी नहीं सकते तो try to solve the queries और दूसरी चीज यह कि active रहे सारे Amazon groups में so that आपको जो है वो investor या कोई भी client आपको अप्रोच करें किसी individual task के लिए या पिर किसी launch के लिए